प्रिय दर्शकों, हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा। आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube चैनल में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। आप लोगों को आज मैं एक बहुत ही दिव्य एवं सिद्ध यंत्र के बारे में बताने जा रहा हूं, जो असाध्य बीमारियों से जूझ रहे हैं, जो बहुत जगह इलाज कर रहे हैं लेकिन सफलता नहीं मिल रही है, दवाई काम नहीं कर रही है, तो आप इलाज तो कराते ही रहें, दो जो भी औषधि दे रहे हैं डॉक्टर उसको भी ग्रहण करते रहें, लेकिन साथ ही साथ आप इस यंत्र, इस कवच को भी धारण कर सकते हैं और इस मंत्र का भी सहारा ले सकते हैं, जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूं। किसी भी प्रकार की व्याधि हो, सर्व व्याधि विनाश के लिए लघु मृत्युंजय मंत्र का जप करना है तथा श्री महामृत्युंजय कवच यंत्र को किसी सिद्ध मुहूर्त में इसका निर्माण करके धारण कर, करने से बहुत ही लाभ मिलेगा। वैसे भी महाशिवरात्रि आने वाली है, उस समय भी आप इस यंत्र को, इस यंत्र का निर्माण करके और मंत्र को जप करके धारण कर सकते हैं। तो मंत्र कौन सा है वह आए। मंत्र बना बताने से पूर्व में आपको बता देता हूं कि यंत्र निर्माण के लिए क्या-क्या सामग्री चाहिए। आपको अनार की कलम लानी है और अष्टगंध लाना है, तो अष्टगंध की स्याही बनाकर अनार की कलम की लेखनी बनाकर भोजपत्र लाना है और भोजपत्र में इस यंत्र का निर्माण करना है। और जो मंत्र है वह इस प्रकार से है, ओम जूम सह। अब जो व्यक्ति रोगी है उसका नाम लेना है, यदि स्वयं कर रहे हैं तो अपना नाम लें और फिर बोलना है पालय पालय सह जूम ओम। इस मंत्र का जप करना है। वैसे देखा जाए तो सर्वश्रेष्ठ तो यही रहेगा, जो व्यक्ति रोगी है वह स्वयं मंत्र का जप करें। यदि आप स्वयं जप करने में असमर्थ हो तो पारिवारिक जन कोई भी इस मंत्र को जप सकते हैं। यदि पारिवारिक जन भी नहीं जप सकते हैं तो किसी योग्य ब्राह्मण से इस मंत्र का जप करावें। वैसे तो शास्त्रों में बताया गया है कि इसके 11 लाख जप करें और उसका दशांश भी जप करें या हवन करें। 11 लाख जप तो दशांश एक लाख दस हजार दशांश का जप करें।
यदि इतना नहीं कर सकते तो कम से कम सवा लाख जप तो अवश्य करना पड़ेगा और उसका दशांश साढ़े बारह हजार दशांश भी जप ही करें। चाहे तो हवन भी कर सकते हैं, जप भी कर सकते हैं इसका दशांश। और फिर इस यंत्र का निर्माण करना है सिद्ध मुहूर्त में। महाशिवरात्रि आने वाली है, इस बार तो बहुत ही अच्छा दिव्य संजोग बन रहा है और मंगलवार भी पड़ रहा है। मंगलवार के दिन कोई भी यंत्र बनाया जाए तो शीघ्र ही लाभ देने वाला होता है। तो एक मार्च को रात्रि के समय आप इस यंत्र का निर्माण कर सकते हैं। यंत्र स्क्रीन में दे रहा हूं, आप वहां पर देखो। या अष्टगंध की स्याही से बनाना है, अष्टगंध लाना है, उससे बनाना है। और जब बना लेंगे तो गूगल की धूप देकर धारण करना है। जो पुरुष हैं वह अपने पुरुष के दाहिने हाथ में और स्त्री के बाएं हाथ पर किसी ताबीज में इसको धारण कर सकते हैं। अब आप अपनी यहाँ स्क्रीन में देखो, इसमें सर्वप्रथम क्या लिखना है, गोत्र लिखना है, जो आपका गोत्र है वह लिखना है। फिर उसके नीचे पिता का नाम लिखना है। पिता का नाम लिखने के बाद पुत्र या पुत्री जो रोगी है उसका नाम लिखें और फिर इस यंत्र को निर्माण करें। और यदि आप जप करने में भी बिल्कुल ही असमर्थ हैं या जप नहीं करा सकते हैं तो आप असमर्थावश मात्र कातर भाव से प्रभु का स्मरण करें और इस यंत्र का निर्माण करें, इसको धारण करें, देखना आपको लाभ अवश्य मिलेगा। जो लाभ मिलेगा उसकी व्याख्या मैं नहीं करूंगा, आप स्वयं बताएंगे कि इससे आपको कितना फायदा होता है। तो आप इस यंत्र का निर्माण कर सकते हैं, सभी व्याधियों के नाश के लिए है। और यह महामृत्युंजय कवच यंत्र है। देवाधिदेव महादेव की कृपा से आपकी दीर्घायु होगी, आप स्वस्थ होंगे। यदि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी या जानकारी अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक भी कर दें। और यदि आप परोपकार की भावना रखते हैं तो इस वीडियो को शेयर भी अवश्य करें, क्योंकि न जाने किसके काम यह वीडियो आ जाए। कोई असाध्य बीमारी से जूझ रहा हो तो उसके काम में भी यह वीडियो आ सकती है, वह भी इस यंत्र का निर्माण कर सकता है। तो देवादेव महादेव आप सभी लोगों के ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपके घर में सुख समृद्धि का सुख समृद्धि बनी रहे और देवादेव महादेव की कृपा बनी रहे। इस यंत्र निर्माण के लिए श्रद्धा और विश्वास का होना बहुत ही जरूरी है।
बहुत ही चमत्कारी यंत्र है यह। तो अगली वीडियो जब तक आते तब तक के लिए हर हर महादेव, जय श्री कृष्ण।